इस कारिकर्म के पुन्यार जख है शिरी पाश्वनात दिगंबर जहन मंदिर कमेटी कचार गाओं बड़ा जिला कटनी मध्यप्रदेश गुरु भक्त परिवार आओ माहसिथे भ्याः ओम नामाहसिथे भ्याहः आओ कथा हम तुमें प्रभु की सुनाते स्री राम चंद्रमुनिके गुण गीत गाते मर्याद निष्ठ पुरुषोत्तम मोक्षगामी ध्याओ सदार दय में बनने अकामी थे अश्ट में बहुगुडी बलभद्र राम अत्यन्त प्रेम युत लक्ष्मन भ्रात नाम सीतासती जनकराज सुताती प्यारी जोशील रूप गुडखानी प्रशेद नारी देवादेव एक अजार आठ स्री रिशवनाथ वगवाने की वर्तमान शासन नायक स्री वर्तमान महावीर वगवाने की स्री एक अजार आठ स्री राम शिद्ध प्रभू वगवाने की आप सभी लोग यह जो राम कता सुन रहे हैं इससे आपके अंदर धैर की भी व्रद्धी होनी चाहिए धैर, धैर समझते हैं थोड़ा धीरस धरो, धैर धारन करो जल्दी घबडाओ नहीं, जल्दी परेशान नहीं होना यह कहलाता है धैर, और यह धैर हमें इन महापुरसों की जीवन चरित्र को देखने से मिलता है जब लक्षमन ने वह अफसकुन देखे रास्ते में उन्होंने जटाईव पक्षी को मरा हुआ देखा वो सोच करके और ज़्यादा घबराने लग गए और उस समय पर उनका जो मित्र बन करके विराधित विद्यादर आ गया था वे उन्हें धैर देता है आप घबडाएं नहीं, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा आप व्याकुल नहों, सब कुछ अच्छा हो जाएगा और इस तरह से उनको धैर देते हुए, वे आगे वढ़ने लगा जब कोई व्यक्ति परेशानी में हो आप उसकी परेशानी दूर कर पाएं या ना कर पाएं लेकिन अगर आप उस समय पर उसे धैर बना देते हैं तो ये आपके द्वारा उसके उपर एक बहुत बड़ा उपकार हो जाता है परेशानी में आए हुए व्यक्ति के लिए केवल अच्छे सब्द बोल देना भाई कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा थोड़ा धेर रखो, ये बुरा समय आया है, निकल जाएगा घबडाओ नहीं, सबके जीवन में सुख दुख आते हैं अपने जीवन में भी आये हैं, हम तुमारे साथ हैं आप बिलकुल चिंता मत करो, हम तुमारे साथ में हर समय रहेंगे आपके लिए कोई कष्ट नहीं होने देंगे और आपके उपर आने वाला कष्ट भी हमारे लिए कष्ट बनेगा ऐसा अगर हम किसी के लिए बोल देते हैं तो इतने धैर के बचन सुनकर के ही सामने वाले को बहुत बड़ा सास मिल जाता है, संबल मिल जाता है और यही एक अच्छे मित्र का कार्य होता है आप एक दूसरे के अगर अच्छे मित्र बनेंगे तो मित्र की पैचान है बुरे समय में, दुख के समय में, कष्ट के समय में उसे धैर देना और यही धैर हुए विरादित अपने मित्र लक्ष्मन के लिए दे रहे हैं और उस धैर के साथ बाच्छीत करते करते चलते चलते आगए दोनों उस इस्थान सीवियोग बैठे जहां होए राम हलकान होए राम हलकान मोह में दुखित हुए है भारी बड़े विवे की सम्यक द्रश्टी पुद्ध गई सब मारी देख देख भाई को लक्ष्मन शोक करे मन माही पुरसो तम को कष्ट दिया क्यों क्या विधिनाने चाही धैर देते हैं भाई को धूडेंगे जनक की जाई को करो कुछ सोच ना भ्राता सारी प्रत्वी छान के लाऊं जहां गई हो माता जब लक्ष्मन जी ने स्री राम को एक निराश मुद्रा में एक जगए बैठा हुआ देखा तो उन्होंने भी अपने भाई को धैर धनाया और कहा प्रभू आप बिलकुल भी परेशान नहों मेरी मा को जो भी जहां कहीं पर भी ले गया होगा उसका पता लगा करके मैं बहुत जल्दी लाऊंगा श्री राम ने लखन को उरसे दिया लगाए विजय प्राप्ति लख ब्रात की शोग में हर्ष मनाए देखो कभी कभी कैसा होता है हर्ष भी होता है और सोग भी होता है हर्ष किस बात का हुआ लक्षमन जीत करके आया इतने बड़े विद्यागरों के माध्यम से उसकी हार नहीं हुई और विद्याओं के स्वामी होते हुए भी वह उनसे परास्त नहीं हुआ लक्षमन जीत करके आया इसका उन्हें हर्ष था लेकिन विजय प्राप्ति के उस हर्ष के साथ साथ उन्हें सीता के वियोग का दुख था और कभी-कभी शोक में भी हर्ष मनाना पड़ जाता है और कभी-कभी हर्ष में भी शोक उत्पन्न हो जाता है सुनते हो सुख और दुख दोनों रहते जीवन है वह गाँ कभी धूप तो कभी शाओ कभी धूप आ जाती है तो कभी शाओ हो जाती है और कभी-कभी तो धूप और शाओ भी एक साथ देखने को मिलती और एक साथ कभी-कभी धूप शाओ भी अच्छी लगती है बैठना दूप में है लेकिन थोड़ी सी च्छाओं भी करना होता है जिस तरह से ये हमारे जीवन में आता है ऐसे ही कभी-कभी घोर धूप होती है घोर दुप का समय होता है कभी-कभी घोर च्छाओं होती है अच्छा सुख का समय होता है और कभी-कभी दुख में भी सुख आ जाता है और कभी-कभी सुख में भी दुख आ जाता है बताओ गाउवालो अभी ये कौन सा समय चल रहा है चार ओप्सन में से कौन सा टाइम चल रहा है आपका अभी आप गनी च्छाओं में बैटे हैं इस अयोध्या नगरी में बैटे हैं जिस अयोध्या नगरी में भगवान रिशब देव का जनम हुआ भगवान स्री राम का जनम हुआ आप उन जनम की कथा भी सुन रहे हैं और आपको ये देखने को मिलेगा कि जब भगवान रिशब देव का जनम हुआ कैसे हुए गरव में आए जैसे स्री राम गरव में आए ऐसे वे भी गरव में आए और जैसे उनका जनम हुआ वैसे ही भगवान रिशब देव का जनम होगा और कल का दिन आप लोग विशेश रूप से याद रखना कलिए सुन रहे हो गाँवालो हाथ तो उठा के बताए करो सुन रहे हैं पता तो पड़े कैसे आप बä Veterans कल का दिन जैसे आपके अंदर स्री राम के जनम का उल्लास होता है स्री राम के जनम का आनंद होता है ऐसे ही कल आपको स्री रिशब देव आधिनाथ भगवान के जनम का उल्लास आपके अंदर होना चाहिए और कल आप भगवान का जनम देखने के लिए यहां पर आना सुबह के समय पर वह जनम का कार्य दिखाये जाएगा जनम के समय पर कैसे इंद्र और इंद्रानी के बीच में बालक के लेकर के आपस में जो कुछ भी बाक्षीत होती है वो आपको देखने को मिलेगी इसे देखना नहीं बूलना आप लोग दोपहर में तो पस्तित होते हैं लेकिन कल आप लोग सुवेवी आने की कोशिस करना ताकि आप भगवार रिशब देव का जनम देख पाएं और भगवार रिशब देव का जनम देखना भी स्री राम का जनम देखना ही है क्योंकि सभी इच्छाकू बंस के ये महापरुष है जिस इच्छाकू बंस में रगू बंस में स्री राम हुए है वे इच्छाकू बंस सबसे पहले शुरू किया था तो भगवार रिशब देव ने शुरू किया था स्रीमत भागवत में भगवार रिशब देव का वर्डन आता है और स्रीमत भागवत में भगवार रिशब देव का वही वर्डन है जो वर्डन जेन सास्त्रों में मिलता है उनके पिता नाभी राय उनकी माह, मरू देवी और उनके सो पुत्र और उन सो पुत्रों में सबसे बड़ा जेठा पुत्र सबसे बड़ा पुत्र भरत जिस भरत को चक्रवर्ती बनने की उपादी मिली थी और जो भरत पूरे 6 खंडों का पूरी प्रत्वी का राजा था ऐसे भरत जैसे महापुत्र को जनम देने वाले भगवान रिशब देव से ही इच्छाकू बंस प्रारम हुआ था उनी भरत के नाम पर आज इस देश का नाम भारत जाना जाता है ये वही भरत हैं जिनका उल्लेक स्रीमत भागवत में हैं और आदी पुरान आदी गरंतों में हैं ऐसे उन भरत रिशब देव से सबकी डोर जुड़ी हुई है वो हमारे पहले तीर्थंकर थे आपको सामान निसी जानकारी देने के लिए बता दूँ कि एक तीर्थंकर होने के बाद में दूसरे तीर्थंकर होने के बीच में बहुत लंबा टाइम होता है बहुत लंबा गैफ होता है और ऐसे गैफ करते करते असंख्यात वर्सों के गैफ होते होते उए जाकर के दूसरे तीर्थंकर, तीसरे तीर्थंकर, चौथे तीर्थंकर, पांचवे, छटवे, सातवे, आठवे ऐसे करते-करते जब बीसवे तीर्थंकर उतपन हुए थे उनका नाम था मुनिशुबरतनाथ क्या नाम था? गाव वालों को थोड़ी थोड़ी सी जानकारी जहन दर्शन की भी और तीर्थंकरों की भी हो जानी चाहिए पहले तीर्थंकर का नाम क्या था रिशब देव बोलो सब लो रिशब देव जिनके पुत्र का नाम क्या था भरत और जो पहले तीर्थंकर थे ऐसे तीर्थंकर होते होते जब 20 में तीर्थंकर आये तो उनका नाम था मुनिसुब्रतनात क्या नाम था ये नाम इसलिए बता रहा हूँ कि इनी तीर्थंकर का जब तीर्थ चल रहा था इनी तीर्थंकर का जब समय चल रहा था तभी स्री राम भगवान का जनम हुआ था ये बलभद्र कहलाते हैं और ये आठवे बलभद्र के रूप में प्रिशिद हुए थे कौन से तीर्थंकर के तीर्थ में हुए मुनिशुब्रतनात तीर्थंकर के तीर्थ में हुए बीस में तीर्थंकर उसके बाद में फिर और 24 तीर्थंकरों में से 4 तीर्थंकरों और उसके बाद हुए नमीनात भगवान हुए नेमीनात भगवान हुए जो नेमीनात भगवान के बारे में भी आपने सुना ही होगा सुना है आपको बता दें जानकारी के लिए स्री राम पहले हुए स्री क्रश्न बाद में हुए है और जो स्री क्रश्न हुए है वो नैमिनाद भगवान के तीर्थ में हुए है वो नैमिनाद भगवान के सगे संबंदी थे वो यदू बंसी कहलाते थे यादव कहलाते थे इसलिए जितने भी यादव होते हैं यदू बंसी होते हैं ये सब उसी इच्छाकू बंसी से संबंद रखते हैं और सभी उसी अहिंसा धर्म से संबंद रखते हैं और सभी उस जैन धर्म से संबंद रखते हैं भले ही हुआ किसी भी जाती में उत्पन हुए हो लेकिन पहले ये एक हुआ करते थे और आज भी सब एक है चाहें वो यादव हो ठाकुर हो, साहू हो सूर्य बंसी हो राजपूत हो, ये सभी उनी तीर्थंकरों के बंस में उत्पन होने वाले लोग हैं इसलिए सब आपस में रहने मिलने वाले भाई भाई है ये हमेशा ध्यान रखना हो सब भाई भाई हैं जो अहिंसा को माने वो हमारा भाई है अहिंसा जमस्ते हो, हिंसा ना करे, अहिंसा को माने, मास ना खाए, सराब ना पिये, वो हमारा भाई है, वो हमारे बंस का है, वो तीर्थंकरों के बंस का है वो रगु बंसी है वो इच्ष्वाकु बंसी है बंस बाद-बाद में नए नए नामों के आते गए लेकिन सब है उसी एक ही इच्ष्वाकु बंस के अलग-अलग नाम और नेमिनाद भगवान के समय पर Shri Krishna हुए नारायंड Shri Krishna और उसके बाद में पारसनात भगवान हुए कौनसे भगवान कम से कम आपको चार पांच स्थिर्थंकरों के नाम ध्यान में रहने चाहिए वही पारसनात भगवान जिनके उपर हमेशा फण, नाग खड़े रहते हैं फड लगाए हुए जिनकी मूर्ती आपके जिनाले में इस्थापित होने जा रही है जब आप उनको देखेंगे तो आपको ऐसे ही वो पार्शनाद भगवान चारों और धर्णेंद्रों से गेरे हुए नागएंद्रों से गेरे हुए मिलेंगे वो पारसुनाद भगवान है जिनके दरसन से जिनका नाम लेने से हमारे विग्न दूर होते हैं हमें सुक सांती मिलती है और फिर अंतिम तीर्थंकर हुए भगवान महावीर स्वामी जिनने हम वर्दमान महावीर भगवान कहते हैं आप लोग महावीर भगवान स्री हनुमान जी को भी कहते हैं लेकिन वह महावीर भगवान वर्दमान के रूप में जो हुए वो 24 में तीर्थंकर हैं और जो हनुमान जी हुए वो तो स्री राम के समय पर हुए उनका नाम भी आगे आने वाला है वह आपको सुनने को मिले ना म ले लेकिन जितना मिल रहा है उतना तो अभी असुन ही लेना वे विराधित लक्षमाण सम मिलकर के स्री राम को समझाते हैं और स्री राम के मन में हर्स भी थोड़ा आ जाता है जैसे कोई व्यक्ति बिल्कुल डिप्रेस हो रहा हो थोड़ा सा हम उसे संबल दे दें तो ऐसे उनके अंदर आ गई फिर विराधित ने राम चरण में आकर शीष जुकाया है माता को हम तलास करें रगुवर को बहुत समझाया है ये स्वामी खरदूशन संबुक दोनों ही म्रत्यू को प्राप्त हुए इनके साथ ही बहुत राजा है बैठ मन पस्चाता इस महाँ दुख में है स्वामी यदि मिलकर सब चड़ आएंगे सीता का सोक लिए मन में आप उन्हें जीत नहीं पाएंगे इसलिए लंक पाताल चलें वहां निर्वय होके उपाय करें चलिए यह मेरी प्रार्थना है भगवान सरण से काज सरें तब चार हाथियों के रत पर चड़ करके दोनों जाते हैं लेकिन सीता बिन छवी नहीं मन नहीं कहां कहीं लगा पाते हैं पाताल लंक द्वारे पहुँचे था सुन्दर उसका अधिकारी खरदूशन का लगपुत्र सेन लेकरी युद्ध की तैयारी कुछ देर किया था युद्ध न सम्मुक लक्ष्मन के टिक पाया है निजमाता को ले साथ युद्ध से लंका की दिशिधाया है श्री राम लखन खरदूशन के महलों में जा आबाद हुए सुन्दर जिन मंदिर देख वहां भगवान शरण से शांत हुए सिरिजिन वानी जग कल्लानी जग जण मदतम मोरी जण मन हारी गड़ हर हारी जम जरा भव रोग हरी तित्थिय रानं दिवजुनिंजो पड़ै सुनै मैये धारै रानं सोख मनंतं धरिय सासद मोख पदम पावै सासद मोख पदम पावै इस कारिकरम के पुन्यार जग थी शिरी पाश्मनात दिगंबर जयन मंदिर कमेटी कचार गाउं बड़ा जिला कटनी मध्यप्रदेश गुरु भक्त परिवार